दोस्तों नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल hindi ki bindi पर। आइए आज कुछ नई चीज़ सीखते हैं हिंदी भाषा, हिंदी साहित्य, हिंदी व्याकरण में।
आज की वीडियो हम बना रहे हैं राजस्थानी भाषा और साहित्य। मूलतः राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा निकाली गई कॉलेज लेक्चरर व्याख्याता पदों की भर्ती के लिए हिंदी भाषा के प्रथम प्रश्न पत्र की प्रथम इकाई का ये चैप्टर है, राजस्थानी भाषा और उसका विकास और उसकी बोलियाँ। तो उसी के तहत ये वीडियो बन रही है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे आग्रह है, यदि आपने hindi ki bindi चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सबस्क्राइब जरूर कर दें और बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि कोई वीडियो आप मिस न कर पाएँ। आइए तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। राजस्थानी भाषा राजस्थान की मुख्य भाषा है। राजस्थानी भारत के अतिरिक्त पाकिस्तान में भी भारत से सटे हुए इलाकों में बोली जाती है। राजस्थानी भाषा भारतीय आर्य भाषाओं तथा बोलियों का समूह है जो भारत के राजस्थान राज्यों में बोली जाती हैं। यह भाषा हिंदी की एक प्रमुख उपभाषा है। राजस्थानी भाषा अपनी शब्दावली का लगभग 80% हिंदी से ग्रहण करती है, जबकि 20% स्थानीय होते हैं। राजस्थानी भाषा के चार प्रमुख वर्ग हैं: पूर्वोत्तर मेवाती, दक्षिणी मालवी, पश्चिमी मारवाड़ी और पूर्वी मध्य जयपुरी। इनमें से मारवाड़ी भौगोलिक दृष्टि से सबसे व्यापक है। राजस्थानी भाषा भारत के राजस्थान प्रांत में मालवा क्षेत्र तथा पाकिस्तान के कुछ भागों में करोड़ों लोगों द्वारा बोली जाने वाली भाषा है। राजस्थानी भाषा में विपुल मात्रा में लोकगीत, संगीत, नृत्य, नाटक, कथा, कहानी आदि साहित्य उपलब्ध है। जोधपुर और उदयपुर विश्वविद्यालयों में राजस्थानी शिक्षण की व्यवस्था है। इसे वर्तमान में देवनागरी में लिखा जाता है। राजस्थानी भाषा को सरकारी मान्यता प्राप्त नहीं है। परिणाम स्वरूप यह भाषा धीरे-धीरे ह्रास की ओर अग्रसर है। कुछ मातृभाषा प्रेमी अच्छे व्यक्ति इस भाषा को सरकारी मान्यता, संवैधानिक रूप से मान्यता दिलाने के प्रयास में लगे हुए हैं।
राजस्थान की प्रमुख बोलियां। भारत के अन्य राज्यों की तरह राजस्थान में कई बोलियां बोली जाती हैं। वैसे तो समग्र राजस्थान में हिंदी बोली का प्रचलन है, लेकिन लोक भाषाएं जन सामान्य पर ज़्यादा प्रभावी रहती हैं। जॉर्ज अब्राहम ग्रियर्सन ने राजस्थानी बोलियों के पारस्परिक संयोग पर एवं संबंधों के विषय में वर्गीकरण किया है, जो ग्रियर्सन का वर्गीकरण इस प्रकार है। पश्चिमी राजस्थान में बोली जाने वाली बोलियां मारवाड़ी, मेवाड़ी, ढारकी, बीकानेरी, बांगड़ी, शेखावटी, खेराड़ी, मोड़वाड़ी, देवड़ावाटी आदि। उत्तर पूर्वी राजस्थानी बोलियां अहीरवाटी और मेवाती। मध्य पूर्वी राजस्थानी बोलियां ढूंढाणी, तोरावाटी, जयपुरी, काटेड़ा, राजावाटी, अजमेरी, किशनगढ़, नागरचोल, हड़ौती। दक्षिण पूर्वी राजस्थानी रांगड़ी और सौंधवाड़ी। दक्षिण राजस्थानी बोलियां मेवाड़ी, निमाड़ी आदि। नरोत्तम स्वामी का वर्गीकरण इस प्रकार है। पश्चिमी राजस्थानी मारवाड़ी, पूर्वी राजस्थानी ढूंढाणी, उत्तरी राजस्थानी मेवाती, दक्षिणी राजस्थानी मालवी। मोतीलाल मेनारिया के अनुसार राजस्थान की निम्नलिखित बोलियां हैं। मारवाड़ी जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर व शेखावाटी। मेवाड़ी उदयपुर, भीलवाड़ा व चित्तौड़गढ़। बांगड़ी डूंगरपुर, बांसवाड़ा, दक्षिण पश्चिम उदयपुर। ढूंढाणी जयपुर। हाड़ौती कोटा, बूंदी, शाहपुर तथा उदयपुर। मेवाती अलवर, भरतपुर, धौलपुर, करौली पूर्वी भाग। ब्रज भरतपुर, दिल्ली व उत्तर प्रदेश की सीमा प्रदेश में। मालवी झालावाड़, कोटा और प्रतापगढ़। रांगड़ी मारवाड़ी व मालवी का सम्मिश्रण। मारवाड़ी बोली राजस्थान के पश्चिमी भाग में मुख्य रूप से मारवाड़ी बोली सर्वाधिक प्रयुक्त की जाती है। यह जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर और शेखावटी में बोली जाती है। ये शुद्ध रूप से जोधपुर क्षेत्र की बोली है। बाड़मेर, पाली, नागौर और जालोर जिलों में इस बोली का व्यापक प्रभाव है। मारवाड़ी बोली की कई उपबोलियां भी हैं, जिनमें ठटकी, थाली, बीकानेरी, बांगड़ी, शेखावटी, मेवाड़ी, खैराड़ी, सिरोही, गोड़वाड़ी, नागौरी, देवड़ावाटी आदि प्रमुख हैं।
साहित्यिक मारवाड़ी को डिंगल कहते हैं। डिंगल साहित्यिक दृष्टि से संपन्न बोली है। मेवाड़ी बोली। यह बोली दक्षिणी राजस्थान के उदयपुर, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़ जिलों में मुख्य रूप से बोली जाती है। यह मारवाड़ी के बाद राजस्थान की महत्वपूर्ण बोली के विकसित और शिष्ट रूप के दर्शन हमें बारहवीं एवं तेरहवीं शताब्दी में ही मिलने लगते हैं। मेवाड़ी का शुद्ध रूप मेवाड़ के गांवों में ही देखने को मिलता है। मेवाड़ी में लोक साहित्य का विपुल भंडार है। महाराणा कुंभा द्वारा रचित कुछ नाटक इसी भाषा में मौजूद हैं। इस बोली में मारवाड़ी के अनेक शब्दों का प्रयोग होता है। केवल ए और औ की ध्वनि के शब्द अधिक प्रयुक्त होते हैं। मेवाती बोली। अलवर एवं भरतपुर जिलों का क्षेत्र मेव जाति की बहुलता के कारण मेवात के नाम से जाना जाता है। अतः यहाँ की बोली मेवाती कहलाती है। यह अलवर की किशनगढ़, तिजारा, रामगढ़, गोविंदगढ़, लक्ष्मणगढ़ तहसीलों तथा भरतपुर की कामा, डीग व नगर तहसीलों के पश्चिमोत्तर भाग तक तथा हरियाणा के गुड़गांव जिलों, जिला व उत्तर प्रदेश के मथुरा जिले तक विस्तृत है। लालदास जी एवं चरणदास जी संत संप्रदायों का साहित्य मेवाती भाषा में ही रचा गया है। चरणदास की शिष्याएं दयाबाई व सहजोबाई की रचनाएं भी इस बोली में मौजूद हैं। मेवाती बोली पर ब्रजभाषा का प्रभाव बहुत अधिक दृष्टिगोचर होता है। उत्तर प्रदेश की सीमा से लगे भरतपुर, धौलपुर और अलवर जिलों में ब्रज बोली अधिक प्रचलित है। मेवाती में कर्म कारक में लू विभक्ति एवं भूतकाल में हा, हो, ही सहायक क्रिया का प्रयोग अधिक होता है। ढूंढाणी बोली। राजस्थान के मध्य पूर्व भाग में मुख्य रूप से जयपुर, किशनगढ़, अजमेर, टोंक में बोली जाती है। ढूंढाड़ी पर गुजराती, मारवाड़ी एवं ब्रज भाषा का प्रभाव समान रूप से दिखाई देता है। इसका प्रमुख उपबोलियों में हाड़ौती, किशनगढ़ी, तारावाटी, राजावाटी, अजमेरी, चौरासी, नागर, चोल आदि प्रमुख हैं। ढूंढाड़ी में गद्य एवं पद्य दोनों में प्रचुर साहित्य मौजूद है। संत दादू एवं उनके शिष्यों ने इसी भाषा में रचनाएं की। इस बोली को जयपुरी या झाड़शाही भी कहते हैं।
इस बोली के लिए प्राचीनतम उल्लेख अठारहवीं शती की आठ देसी गुजरी पुस्तकों में मौजूद है। इस बोली में वर्तमान काल में छी, द्वौ, है आदि शब्दों का प्रयोग अधिक होता है। बागड़ी बोली। यह बोली डूंगरपुर व बांसवाड़ा तथा दक्षिणी पश्चिमी उदयपुर के पहाड़ी क्षेत्रों में बोली जाती है। यह भाषा मेवाड़ी के दक्षिणी भाग, दक्षिणी अरावली प्रदेश तथा मालवा की पहाड़ियों तक के क्षेत्र में बोली जाती है। भीली बोली इसकी सहायक बोली है। इस बोली की भाषागत विशेषताओं में च, छ, का, स, का, है, का प्रभाव अधिक है और भूतकाल की सहायक क्रिया था के स्थान पर हतो का प्रयोग किया जाता है। मालवी बोली। झालावाड़, कोटा और प्रतापगढ़ जिलों में मालवी बोली का प्रचलन है। यह भाग मध्य प्रदेश के मालवा क्षेत्र के समीप है। मालवी बोली में मारवाड़ी एवं ढूंढाड़ी दोनों की कुछ विशेषताएं पाई जाती हैं। कहीं कहीं मराठी का भी प्रभाव झलकता है। मालवी एवं कर्णप्रिय एवं कोमल भाषा दोनों के रूप में प्रसिद्ध है। इस बोली का रांगड़ी रूप कुछ कर्कश है। राजस्थानी साहित्य। राजस्थानी साहित्य की संपूर्ण भारतीय साहित्य में अपनी एक अलग पहचान है। राजस्थानी भाषा का प्राचीन साहित्य अपनी विशालता एवं अगाधता में इस भाषा की गरिमा, प्रौढ़ता एवं जीवंतता का सूचक है। राजस्थानी में पर्याप्त प्राचीन साहित्य उपलब्ध है। जैन यति रामसिंह तथा हेमचंद्राचार्य के दोहे राजस्थानी गुजराती के अपभ्रंश कालीन रूप का परिचय देते हैं। इसके बाद भी पुरानी पश्चिमी राजस्थानी में जैन कवियों के फागु रास तथा चरचरी काव्यों के अतिरिक्त अनेक गद्य कृतियाँ उपलब्ध हैं। प्रसिद्ध गुजराती काव्य पद्मनाभ कविकृत कान्हड़दे प्रबंध वस्तुतः पुरानी पश्चिमी राजस्थानी या मारवाड़ी की ही कृति है। पुरानी राजस्थानी की पश्चिमी विभाषा का वैज्ञानिक अध्ययन डॉक्टर एल पी तेसिस्तोरी ने इंडियन एंटीवरेरी 1914-16 में प्रस्तुत किया।
जो आज भी राजस्थानी भाषा शास्त्र का अकेला प्रामाणिक ग्रंथ है। पश्चिमी राजस्थानी का मध्ययुगीन साहित्य समृद्ध है। राजधानी की ही एक कृत्रिम साहित्यिक शैली डिंगल है, जिसमें पर्याप्त चारण साहित्य उपलब्ध है। भाषागत विकेंद्रीकरण की नीति ने राजस्थानी भाषा भाषी जनता में भी भाषा संबंधी चेतना पैदा कर दी है और इधर राजस्थानी में आधुनिक साहित्यिक रचनाएं होने लगी हैं। राजस्थानी देवनागरी लिपि में लिखी जाती है। इसके अतिरिक्त यहाँ के पुराने लोगों में अब भी एक भिन्न लिपि प्रचलित है, जिसे बाण्यावाटी कहा जाता है। इस लिपि में प्राय मात्रा चिन्ह नहीं दिए जाते हैं। राजस्थानी भाषा का साहित्यिक रूप डिंगल है और डिंगल साहित्य का एक समृद्ध साहित्य है। डिंगल साहित्य में अनेक ग्रंथ हैं। इसका विकास सातवीं आठवीं सदी से शुरू हुआ था। डिंगल को चारण साहित्य भी कहते हैं, क्योंकि मध्यकाल में मुख्यतः इसके रचनाकार चारण जाति से ही थे। राजस्थानी साहित्य के निर्माणकर्ताओं को <clears throat> शैलीगत एवं विषयगत भिन्नताओं के कारण पांच भागों में विभाजित किया जा सकता है। जैन साहित्य, चारण साहित्य, ब्राह्मण साहित्य, संत साहित्य, लोक साहित्य। राजस्थान के प्रमुख साहित्यकार एवं उनकी रचनाएं, कुछ चुनिंदा रचनाएं हम यहाँ पर दे रहे हैं। चंद वरदाई पृथ्वीराज रासो हिंदी के पहले कवि या पहले महाकाव्य के रचयिता के रूप में जाने जाते हैं। शिवदास गाडण चारण, अचलदास खींची री वचनिका, सूर्य मिश्रण, वंश भास्कर व वीर सतसई, गिरधर आसिया, सगत रासो, कवि कलोल, ढोला मारूरा दूहा, मुहणोत नयणसीरी ख्यात व मारवाड़ रा परगणारी विगत, जग्गा खिड़िया, राठौड़ रतन सिंह महेश दासोतरी वचनिका, बीठू सूजा, राव जैतसी रो छंद, नयन चंद्र सूरी हमीर महाकाव्य, मंडन राजवल्लभ, जयानक पृथ्वीराज विजय, रणछोड़दास भट्ट अमर काव्य वंशावली, पद्मनाभ कान्हड़दे प्रबंध व हमीरायण, नरपति नालह बीसलदेव रासो, महाकवि माघ शिशुपाल वध, भट्ट सदाशिव राज विनोद, कन्हैयालाल सेठिया, मींझर गलगचिया, कूक पाताल पीथल तथा रमणीय रा सोरठा, विजयदान देथा, बांतारी फुलवारी लोक कथाएँ, सीताराम लालस राजस्थानी शब्दकोश, कोमल कोठारी राजस्थानी लोकगीतों, कथाओं आदि का संकलन रूपायन संस्था द्वारा, अगरचंद नाहटा पांडुलिपि संग्रह एवं लघु कथाएँ, बशीर अहमद मयूख गालिब की रचनाओं का राजस्थानी अनुवाद, मणि मधुकर भरत मुनि के बाद उपन्यास पग फेरो काव्य और अनेक नाटक, मनोहर वर्मा आग का गोला सूर्य, एक थी चुहिया दादी, मैं पृथ्वी हूँ आदि रचनाएँ, महेंद्र भानावत गहरो फूल गुलाब रो, देवनारायण रो भारत आदि, राम गोपाल सिंह राजपुरोहित सुंदर नयन सुधा कहानी संग्रह, मेजर रतन जांगिड़, माई एड़ा पूत जण कहानी संग्रह, चेतन स्वामी किस्तूरी मिरग कहानी संग्रह, नंद भारद्वाज सामही खुलतो मार्ग उपन्यास, संतोष माया मोहन सिमरण कविता संग्रह, भरत ओला जीवरी जात कहानी संग्रह, अब्दुल वाहिद कमल घराणो उपन्यास, जया प्रकाश पांड्या ज्योतिपुंज कंकु कबंध नाटक, वासु आचार्य सीर रो घर कविता संग्रह, शांति भारद्वाज राकेश उड़ जा रे सुआ उपन्यास, मालचंद तिवारी उतरियो है आभो कविता संग्रह, नेम नारायण जोशी ओळूरी अखियाता संस्मरण, किशोर कल्पनाकांत कूख पड़ई री पीड़ कविता संग्रह, करणीदान बारहठ माटी री महक कहानी संग्रह, नृसिंह राजपुरोहित अधूरा सुपना कहानी संग्रह, डॉक्टर अर्जुन देव चारण धर्मयुद्ध नाटक, प्रेम जी प्रेम म्हारी कवितावां कविता संग्रह, रेवतदान चारण कल्पित उछाड़ो कविता संग्रह, यादवेंद्र शर्मा चंद्र जामरो कहानी संग्रह, भगवती लाल व्यास आणंद नाद कविता संग्रह, नयनमल जैन सांगलारी पीड़ा स्वतमेघ कविता संग्रह, महावीर प्रसाद जोशी द्वारका खंड काव्य, सांवर दैया एक दुनिया महारी कहानी संग्रह, सुमेर सिंह शेखावत मारू मंगल कविता संग्रह, मोहन आलोक गा गीत कविता संग्रह, मूलचंद प्रणेश चसम दीठ गवा कहानी संग्रह, नारायण सिंह भाटी बरसारा डिगोड़ा डूंगर लांघिया कविता संग्रह, रमेश्वर दयाल श्रीमाली म्हारो गांव कविता संग्रह, डॉक्टर चंद्र प्रकाश देवल पागी कविता संग्रह, अन्नाराम सुदामा मेवईरा रूख उपन्यास, सत्यप्रकाश जोशी बोल भारमली कविता संग्रह, मणि मधुकर पग फेरो कविता संग्रह। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो राजस्थानी भाषा एवं बोलियां। राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा निकाली गई कॉलेज व्याख्याता पदों की भर्ती के लिए हिंदी भाषा के प्रथम प्रश्न पत्र का ये प्रथम इकाई का एक अध्याय है। वीडियो आपने पूरी देखी, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए लाभप्रद रही होगी। वीडियो यदि आपको अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट्स के माध्यम से हमें ज़रूर बताएं। यदि आपके मन में कोई सवाल है, कोई जिज्ञासा है, कोई प्रश्न है तो आप कमेंट्स के माध्यम से पूछिए, हम उसका समाधान करने की कोशिश करेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ फिर मिलते हैं। तब तक के लिए शुक्रिया, नमस्कार।